बाजार का हाल बता देते हैं तो दो दिन की गिरावट के बाद बाजार में शॉट कवरिंग के चलते अच्छी तेजी देखने को मिली मिले जुले ग्लोबल संकेतों की तर्च पर भारतिय बाजार की सुस्त शुरुआत हुई लेकिन कारोबारी सत्र के दोरान बाजार में धीरे धीरे खरीदारी बढ़ी और बाजार दिन के उपरी स्तरों के करीब बंद हुआ चोटे मजॉली शेरों में भी खरीदारी का रुजान रहा, कारोबार खत्म होने पर सेंसेक्स 261 और निफ्टी 61 अंकी बढ़त के साथ बंध हुए बाजार की तेजी में मेटल, बैंक और आटो शेरों का सबसे ज़ादा योगदान रहा, वहीं ओयल मारकेटिंग काम्पनियों के शेरों में बिकवाली देखने को मिली तो निफ्टी आज 10750 के पार बंध हुआ, बाजार की दो दिन की गिरावट जो है वो आज थम गई, लेकिन वो कौन से सेक्टर्स थे जिनों ने आज बेहतर पफॉर्म किया, दिन भर कैसा रहा आज बाजार का हाल, ये जानने के लिए मेरे साथ मेरे सहुगी रजट जादा अबडेट के जुग है, रजयत, आज मिले जुले ग्लोबल संकेतों के बीच यहां बाजार में शुरुआत जो हुई थी, वो काफी सुस्त हुई थी, दिन भर का मावल कैसा रहा? सबसे जादा खरेदार हुई Reliance Industries में, वेट बहुत कैरी करता है इंडेक्स में, और आज के सतर में लबबग 2% से जादा की तेजी Reliance Industries में थी, निफ्टी का टॉप कॉंट्रिब्यूटर था ये, इसके लवा इंडेसिन, बैंक, टाटा, स्टील, कोटक, महिंद्रा, ये बैंक जैसे में बात कर रहा हुँ, आज दिन था इंडेसिन, इंडेसिन, आईडेसिन, बैंक, बंधन, येस बैंक जैसे स्टॉक्स चले, मेटल्स, रिकवरी थी, आज विदानता, टाटा, स्टील, कुकि पिछले दो ट्रेडिंग सेशन्स में बहुत जादा बेक्वाली अल्रेडी इन स्टॉक्स पे हो चुकी थी, और फार्मा तो वैसे ये अट्रैक्टिव है ही, लेकिन ये कुछ ऐसे स्टॉक्स जो लगातार बिकवाली थी, आज 7% टूट गया, 1% अवन्ती, फीट्स और कॉपरेशन बैंक भी तूटते वे नजराए, वील्स इंडिया, जैकॉप, के पी आर मिल और जेंटेक, स्मॉल कैप कैट डिगरी में, जहां पर एक्शन स्ट्रॉंग, ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया जित इस तमाम अपडेट को हम तक पहुंचाने के लिए